नियाय से मुक्ती कस्बे में आए दिन इतने जगडे होते थे कि वहाँ वालों को चैन नहीं मिलता था। रोज दोड़ दोड़ कर शहर जाते, वकीलों की जेब भड़ते और फिर नए मुकदमे की तयारी करने लगते। कई बार उन लोगों ने मिलकर इस समस्या का समाधान सोचा पर कुछ न सूझा, जगडे खत्म होने का नाम ही न लेते थे। आखिरकार कस्बे वालों ने मिलकर ये तय किया कि अपने जगडे वे खुद ही निप्टाया करेंगे। इस तरह वे अपना जगडा भी तय कर लेंगे और कस्बे का पैसा बाहर भी नहीं जाएगा। बहुत कोशिश के बावजूद कस्बे का कोई आदमी जज बनने के लिए तयार न हुआ। हर आदमी जगडा करना ही अधिक पसंद करता था। उसका न्याय करना उसके लिए ग्रहय न था। कस्बे वाले अपने कस्बे में किसी को जज के काम के लिए राजी न पाकर पास के गाउं से एक खाली आदमी पकड़ लाए और उसे खाने कपड़े पर अपने कस्बे का जज बना दिया। जज ने आते ही वहाँ पर जेल बनवाई, पुलिस ठीक की और लोगों पर अपना दबदबा जमा लिया। पर आंगन के भीतर उसी दिवार में उसने बड़ी बड़ी कीलें गाड़ रखी हैं जिन पर वह शक्स अपने कपड़े वगयरा फैलाता होगा। पेशा सुचारू रूप से चला सकूँ। जज साहब चोर के तर्क से बहुत प्रभावित हुए। सुक्रू दर्जी अदालत में हाजिर हुआ। जज साहब ने उसका बयान मांगा। दर्जी ने कहा। जज ने अपने विद्वत्ता प्रदर्शित करते हुए दर्जी के तर्क को काट दिया। और कहा। तो किसी घर में कूदने का अधिकार इसके पेशे के अंतर गत इसको सहज ही मिल जाता है। इस प्रकार तुम्हारा ये आरोप अपने आप खंडित हो जाएगा। तुम्हारी कीलों की वजह से इसकी आँख गई है। यदि तुमने कीले गाड़ी थी, तो इसकी पूर्व सूचना कस्बे में सब के पास होनी चाहिए थी। इस संबंध में गवाहियां ली गई। चोर ने कई घरों से आदमी लाकर ये कहलाया कि वह खांदानी चोर है। उसके दादा ने अपने घर में ही कई बार चोरी की थी और इसका बाप एक संस्था का मैनेजर था जहां पर उसने खूब रुप्या चुरा चुरा कर खाया था। जज महोदे ने इस से सिध कर दिया कि वह खांदानी चोर है और उसे अपने पेशे के अंतरगत जो स्वतंतरताएं और सुविधाएं मिलनी चाहिए उसमें किसी घर में कूदने की सुविधा भी हो सकती है। दरजी ने कीली गाड़ने के विशय में पूर्व जानकारी के संबंध में गवाहियां एकत्र करनी चाही परवा न हो सकी क्योंकि बहुत से ऐसे लोग निकलाए जो ये कहते थे कि उन्हें दरजी द्वारा अपने घर में कीली गाड़ने की पूर्व जानकारी न थी। जज महोदय ने सारे मामले को बहुत ध्यान पूर्वक सुना फिर अपना निर्णय गंभीरता पूर्वक सुना दिया। और चूंकि वह दरजी अपने घर में इतना बेखवर होकर सोता है जबकि इसके घर में दूसरों के कपड़े रहते हैं इसलिए दरजी पर दस रुप्या जुर्माना किया जाता है। इसलिए दरजी की आँखे निकलवा कर चोर को दे दी जाए। हर गवा को भी दस दस रुप्या जुर्माना किया जाता है क्योंकि वे अपना काम छोड़कर दूसरे का काम देखते हैं। निर्णे सुनकर वादी, प्रतिवादी और गवा सब तरही तरही करने लगे। उसने कहा कि उसकी रोजी कपड़ा सिलने से ही चलती है। यदि आँख चली गई तो उसकी रोजी खत्म हो गई। दरजी की बात सुनकर सब करस्बे वाले हम हम करने लगे। दरजी ने कहा कि कस्बे में एक शिकारी ठाकुर रहते हैं। वे एक आँख बंद करके ही सदा बंदूग चलाते हैं। यदि उनकी एक आँख निकाल भी ली जाए, तब भी उनका कुछ हर्ज नहीं होगा। बलकि उनको एक आँख बंद करने की मुसीबत से सदा के लिए छुटकारा ही मिल जाएगा। जज साहब इस सुझाव से बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने उस शिकारी की आँख निकलवा कर चोर को दे देने का प्रस्ताव मान लिया। शिकारी ठाकुर बुलाया गया। आँख निकलवाने के पहले जज साहब खुद उसका निशाना लगाना तथा उसकी एक आँख बेकार रहने की बात देख लेना चाहते थे। शिकारी ठाकुर बंदूख लेकर खड़ा हुआ। उसने निशाना लिया और बंदूख चल गई। बंदूख के चलते ही जज साहब कुर्सी से लुड़क कर नीचे आ गए और कूच कर गए। गोली ने उन्ही को पकड़ लिया। कस्बे वाले मातम करने लगे। न्याय करते हुए न्याय मूर्ती की मृत्ति हो गई। सब कस्बे वाले अपने भाग्य को कोचने लगे और दूसरे जज की तलाश में लग गए।